Journalism is considered as the fourth pillar of democracy. अगर तुम कोई Journalism student हो या कोई Journalism Aspirent student है और सोच तो रहें कि भाई ये लेने के बाद exactly career में क्या growth हैगा, कहां जा सकते हैं, क्या career options है, पैसे कितने हैं, तो मेरा आज के वीडियो आपको बड़ा काम आएगा. क्या दोस्तों, welcome back to the channel, ये है मेरा education tutor segment जिसमें मैं आपके साथ बात करता हूँ on careers after 10, 12, graduation, job, salary, placement and much more. आज का वीडियो तो only dedicated to journalism student, भाई इसके उपर मुझे बहुत Instagram DMs आच चुके, email आच चुके, Facebook page पर तक में भी messages आच चुके, कि बाई जर्नों के उपर please बनाई है, तो irrespectively आप BGMC student हो, कि मास communication वाले student हो, या specifically को course करके आरो journalism का, आज की वीडियो में आपको मैं 10 ऐसे career path बता चुके है, CNBC को, NDTV को, या MTV को, भाई मैं सब में काम करके आया हूँ, तो मैं exactly आपको पता सकता हूँ, भाई यह reality क्या है, विकास बहुत भले ही वो journalism, advertising, film production हो, बहुत ऐसे myth से market में, plus salary को लेके तो बहुत ज्यादा ही कुछ myth चल रहा है, तो आपको आज की वीडियो में clarity मि के लिए ही सेफ, तो उसके बार में जानने के लिए वीडियो को अन तक पूरा देखिए, तो चलो वीडियो शुरू करते हैं, मुझे नीचे comment करके बताना भी आप क्या पढ़ाई कर रहे हैं, आप journalism की पढ़ाई अल्रेडी कर रहे हैं, कौन सा course कर रहे हैं, या आप इसके बार में research कर रहे हैं, नीचे comment करके बताईए, जर्नलिजम के लिए कौन से डिगरी कुस करना चाहिए, I don't think so, मुझे इसके बार अभी आप लोग का बताना पड़ेगा, विकास जो देख रहे हैं, मैं वजूम कर रहा हूँ, उसी background से आ रहे हैं, विकास इंडस्ट्री इतनी बूमिंग है ना, especially after this pandemic, तो भाई और टाप की publications, channels और कितने कुछ आ चुके हैं, कि आपको career verticals काफी मिले, वो PR कहो, broadcasting कहो, radio कहो, television हो, law firms भी होते हैं, consulting firms होते हैं, digital marketing agencies होती हैं, वो दुख पहले जो एक हाली होता था कि सिप broadcasting के तरफ जाना है, अ अब वो नहीं है, now the vertical has expanded, there are multiple options, जहाँ पे एक journal student जा सकता है, आपके तीन साल ले course में आपने जो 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 पढ़ाई किया, उसके साथ आए, मज्यूम करो, आपने internships and थोड़े बहुत additional skills भी किया रहेंगे, तो अब आपको मैं ऐसे कुछ career past बताता हूँ, जहाँ पे आप आप प्रिंट जितने मीडिया जरते हैं, वो आपको हायर कर सकते हैं, अगर आपकी photojournalism उतनी अच्छी सितनी strong है, मतलब इतने ज़्यादा लोग, अगर I think आप लोग, obviously Instagram जो से यूस करते ही होगा, आपने देखा होगा, वहाँ पे Nat Gio sponsored कितने photojournalists होते हैं, जो अपनी storytelling, अपन 2-3 years, if you are a first year soon, दूसरा option जो है, वो है copywriter का, अब copywriter की hiring कौन करता है, वो करता है, news channel कर रहा है, magazine कर रहा है, online video production वाले companies करते हैं, and copywriter से journalism के साथ में नहीं, advertising के साथ भी बहुत काम आते हैं, भाई, आप agency जाओ, कहीं पर भी जाओ, whatever it is written, your slogan, your tagline, anything, भाई, वो copywriter का part होता है, कि salary भी काफी अच्छे होती, but depending upon who person का experience कितना है, तीसा जो career option आपके पास है, वो है editor का, भाई, editor का बहुत important point होता है, when it comes to your newsprint publication, कोई online blog channel भी क्यों ना हो, TOI का, कोई page क्यों ना हो, Facebook क्यों ना हो जाए, भाई, anything which is going out, उसकी जो proof reading होती है, वो check होना, वो सही है, उसकी language, उस research, अगर तुम कोई हो, जिसको researching बहुत पसंद रहती, तो ये field तुमारे ले काफी अच्छा, because media researcher जो रहता है, वो तुमारे जो field वाली production team होती ही, उनकी जो requirement होती है, with respect to that, उसका काम लगता है, वो भले location research हो जाया है, या कोई, माल लो कोई shoot हो रहा है, उसके respective में कुछ props आ होता है, and एक बहुत important job होता है, because अगर इसने कुछ गलत कर दिया, तो पूरा segment ही गया, 5th जो option आपके पास, वो है public relation, मतलब PR, PR is one of the most highly paid jobs, and इसके में भाई, देखो, इतना समझ जाओ, काम ये है, आपका कि आप public में अपने company का persona बना रहे, तो आपके through, you are the main person responsible, creating that brand image out there, maintaining that relationship with people out there, branding and PR, जो कहते हैं, साथ इसाथ चलते हैं, ये होता है आपका काम, और इसको hiring तो every agency करती है, every, because आज के time पे PR सबको चाहिए, ये obviously journalism course में आपका बहुत basic सिखाया जाता है, अगर आपको इंसिट्यूट से course कर लो, को फड़ा ज्यादा depth of knowledge मिल जाएगा, 6th job के ऐस career option है वो है broadcasting journalism का, broadcasting journalism का, broadcasting journalism का, बहुत तगड़ा काम होता है, देखो ये नया method होता है, this is the new trending way in which your media, your content which is going out, digital medium के थूँ जा रहा है, तो you are responsible for the research, you are responsible for getting the show running, you are responsible to see कि भाई, वो content जो TV पे जा रहा है, वो सही जा रहा है, वो नहीं जा रहा है, आपको interviews भी लेने पड़ सते हैं, and broadcasting journalism का, usually एक चीज़ ये भी रहता है कि उनका travel काफी हो जाता है, because they are not confined to one place, depending upon the segment and depending upon the company they are working in, इनका काफी on the go वाला काम होता है, but भाई, इनका बहुत ही important काम होता है, because इनको सारे information balance and accurate देना उपड़ते है, this thing cannot be biased, this thing cannot go off the topic, और ज्यादे अग्रिवेटेड नहीं हो सकता है, so research and चीज़े लिखना, इनका काम बहुत टफ होता है, वो तो भाई, मीडिया में कोई भी काम बोले, बहुत टफ ही होता है, but then again, अगर इस उनको camera face करना पड़ेगा, then again, it's altogether more trouble, 7th job के पास option है, वो है news producer, आप देखो, पहली बात तो समझो, directly news producer नहीं बनोगे, आपको काफी executive producer और यसा बनके आना पड़ता है, और a news producer is the main person responsible for running the complete show, उसका काम है देखना कि वीडियो सही चल रहा है, ग्राफिक सही चल रहा है, वियो सही चल रहा है, डारेक्टर ने काम सही से किया है, field team सही से काम कर रही है, कि नहीं कर रही है, basically, सब कुछ flow में चलना चाहिए, आठवा हुआ है, उसको वो अपने भाशा में अच्छे से लोगों को बताए, और उनकी audience उनको engage करके रखे, इतना समझो, सिर्फ कैमरा के सामें उसको बात नहीं करना है, देखो, looks looks to secondary है, personality है, उसका dialect है, उसकी communication काफी strong होनी चाहिए, मालो the presenter, अगर वो पर्टिकुलर सेग्मेंट क उसके उसके उपर बोलने वाला, यह बोलने वाली, दिखने में जॉब बहुत अच्छा लगता है, मेरे काफी दोस्ते जो जॉनलिस्ते बाई, मतलब प्रिजेंटर ने प्रॉपर, बदर तेंग इस नॉट इस नोट इजी जॉब, लाइक लिटरली याज रखना, मेडिया म जब अच्छी ऑस उप्षिंटर ने वह है क्रिटिक्स के लिए, अब प्रिटिक्समर अभी तुम उसके लिए तुम किसी आड एजसि ज़ण कर सकते हो, इवन यू कन जवाइन ऑ पॉड़्कास्त कम्पटनी, ंडी तीवी लाइस्टाल यह सब करते ही है, यू कन इवन जॉ प्रिंट मीडिया भी तुम्हें डिजिटल मीडिया भी ले लेंगा इसा कोई टेंसिन की बात निया इफ यू आप देखो है बच्पन से आप मिड़े देखो टाइमस इंडिया देखो बॉंबर टाइमस यहां वाला जो सेग्मेंट है वह हमेशा से एक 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 जोब काफी अच्छी है और पैसे भी काफी डीसेंट मिलता है इसके अंतर बट देन यू नीड तो स्टैंड आउट कॉंपटेटिव वाला यह तो मैं उसके लिए रिकमेंड करूंगा जिसका भाई ग्राफिक्स काफी अच्छा है जिसको स्केचिंग में सारे चीज आती है जिसको स्टोरी टेलिंग आती है यह उसके लिए ही जॉब है अगर आपको स्टोरी टेलिंग आता है तो यह मीडियम आपके लिए सही है लास्त एक बोनस पॉइंट वाला करियर ऑप्शन आपको बता रहा हूं वो है सोशल मीडिया मैनेजर आज के टाइम में जैसे टीवी में हो आज तक में हो कहीं पर भी आगर आप सोशल मीडिया मैनेजर उनका बन रहे हो ना भाई वैल्यूबल पॉसेशन बेटर विकॉज यू आर देन इन वर्किंग इन सिंक विद अल्डेपार्टमेंस बेसिकली मेजरी इन राइटिंग डिपार्टमें और ग्राफ अगर आपको मिलता है इन सच पॉब्लिकेशन आपका लाइफ अच्छा है क्योंकि वह एक बोनस चीज़ पर पहले ही बात किया हुआ है अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डाल दूँगा वनेया काइं कार्ट पर डाल दूँगा प्लीज गो चेक इट कि अगर लिखना आता है उसको विजुल है कि वहाई उसको अच्छे से अपने दे सकती है साहत में तुम्हारा पैकेज भी बहुत अच्छा हो अब बात कर लेते पैसों के साफ से कि पैसे कितने मिलेंगा नौट टेलिंग वेरी ओनेस्ट अगर आप एक जनूलिस्म सुड़ इससे तुम हमेशा बोलता हूं कि experience लो, experience लो, internship या कुछ चीज़े करो, so that your experience level increases बट अगर आपको यह हो एकदम फ्रेश हो अब भी निकल के आयो तो भाई साफ तो इतना समझ जाओ कि ज्यादा पैसा नहीं है बट येस, वो 15,000, up to 2.5 lakhs भी जाता है, depending upon your experience रेडियो जोकी इसको शुरू होता है, 45-55,000 रुपीज से, अगर वो कोई sports anchor, जो सामने बात कर रहा है, उसका धायलाक रुपिया महिने का भी होता है कोई online broadcasting में media researcher, उसका 15,000 भी होता है और कोई online media channel पर सामने बात कर रहा है, broadcasting network पर, podcast पर, youtube channels पर, या online, any medium पर, वहाँ पर भी 15,000 से शुरू होता है that can also go up to 70,000, 80,000 रुपीज, but depending upon your experience, right, what you bring to the table, but reality तो यह है कि हाँ, 15,000 से शुरुदा होगा, bracket तो भाई है, लंबा है, like 1,500,000, 3,000, कहीं नहीं गया, कमा सकते हो, इस वेल में लिया, knowing that कि तुम experience गें कर लो, तुम skills गें कर लो, and तुम कुछ creativity लो, because journalism student ना, जो journalism छोड़ो, mass media student को creative होना ज़रूर ही, because यही तो हमारी, कहते हैं, यही रोटी रोजी जो कहते हैं, यही है, क्यों है, and start developing थोड़ा marketing वारा knowledge भी, because हम लोगो ना, mass media में नहीं सिखाते हैं, now me being experience with the BBS students also, BMS students also, मेरा group ही ऐसा था, मेरे circle में I was always good, कि भाई, मेरे पास पढ़े लिखे लोग है, आसपास थो knowledge हमेशा शेर होती है, तो अपने circle को थोड़ा correct कर लो, you are a journal student, don't just stick with journal students, थोड़ा explore करो, थीक है, थोड़ा अलग perspective लाओ, you will never believe कि marketing वाले जो होते हैं, BMS, BBA वाले, कभी-कभी वो लोग कितना अच्छा पिछ दे देते हैं, वो तो उनका काम ही होता है, बर वो ज एक नहीं, चार internship for presenters, anchors के लिए, into the entertainment sector, आपका काम सिफ होगा, entertainment segments to cover up करने के लिए, यह जो internship है, is only going to be for Mumbai-based students, because studio is going to be in Mumbai, तो अगर आप कोई मुंबई से कोई student हो, journalism student हो, या basically अगर आप कोई student हो, which who knows, who is aspiring to be an anchor, presenter, and आप camera के सामने बात कर सकते हो, then भाई, you can apply for this internship, यह internship में प आपको एक trending topic के ऊपर अपकी video बनानी, जैसे अभी जो current topic चल रहा है trending में वह है, आरियन खान का drug case, I want you guys to make a video, make a small segment, ज्यादा बढ़ानी, 3-4 minute का max to max बनाई है, एक segment मनाई है, on आरियन खान का case, what is happening, what is there, what is people saying, make it in an entertainment format, मैं फिर बोल रहाँ, political view से नहीं बनेगा, यह segment बने आपके drive पर या कहीं पर अप्लोट करके भेजेंगे, आपके audition के लिए, we will check it out, and उसमें तो select होंगे, हम लोग सिर्फ चार लोग को select करने वाले, mostly is gonna be a pair wise, like दो लड़कियां, दो लड़के होने वाले, तो try your luck, but give it all, and one more announcement की going forward now, WTD पर हम लोग सिर्प मीडिया मीडिया नह आपको पसंदार है, तो दोस्तों चानल को like, share and subscribe, ज़रूर कीजिए, ऐसा ही connected रही है, मैं आपको बहुत जल्दी मिलूँगा, ऐसी कुछ और नए topics के साथ, अगर आपको चाहिए कि और topic के पर वीडियो मनाओ, तो नीचे comment कर दो, यह है मेरा Instagram ID, यहां मुझे follow करके DM कर दी दीजिए, मैं आपको reply कर दूँगा, ठीक है, तो से के लिए आपको जहां पर भी सेवरे सरक्षी तरह अपने गरवाले का द्यान दीजिए, मैं मिलता हूं बहुत जल्दी आप लोगों ऐसी कुछ और मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए, दोस्तों, बाई कर दोस्तों